प्रथम कोटि के तथा प्रथम घात के अवकल समीकरणों का हल। Solution of differential equation of the first order and first degree. उन समीकरणों का हल जो dy by d x equal to small f of x के रूप में हो। माना कि dy by d x equal to small f of x है, तब इसे अवकल के रूप में इस प्रकार लिखा जा सकता है equal to small f of x d x. अब दोनों पक्षों का समाकलन करने पर हम लिखेंगे integration d y equal to integration sign f of x d x. तो इस प्रकार इसका समाकलन करने पर हमें मिल जाएगा small y equal to capital F of x plus c, जबकि d by d x of capital F of x equal to small f of x है। अब हम प्रथम कोटि तथा प्रथम घात के अवकल समीकरण को सरल करेंगे, जिसमें पहला दिया गया प्रश्न है कि dy by d x equal to four y, ये अवकल समीकरण है, इसे हमें सरल करना है। तो आप जानते हैं किस प्रकार के अवकल समीकरण को किस प्रकार सरल किया जाता है। Y वाले पद एक तरफ और x वाले पद को एक तरफ ले जाएंगे, तो यहां से आपको मिल जाएगा dy by y और ये फोर डी एक्स। अब दोनों पक्षों का जब आप समाकलन करेंगे तो ये integration d y by y equal to four integration d x. इसको सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा लॉग y और इसको सॉल्व करने पर मिल जाएगा x और प्लस c यदि आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, जहां पर c समाकलन नियतांक है। अब यहां पर ये लॉग है, लेफ्ट साइड पर जब जाएगा लॉग, लॉग का इनवर्स, तो आपको मिल जाएगा e का पावर, ये e का power four x plus c और इसे आप लिख सकते हैं e का power four x into e का पावर c और इसको लिख सकते हैं e का पावर फोर एक्स इंटू के, जहां k इक्वल टू ई का पावर c है, कांस्टेंट है। तो यहां से हमें मिल जाएगा y equal to k into e का पावर फोर एक्स। तो ये अवकल समीकरण का हल है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। इसमें दूसरा अवकल समीकरण दिया गया है dy by d x equal to three x square plus two. तो dy by d x को हम आगे इस प्रकार लिखेंगे dy equal to three x square plus two into d x. अब दोनों पक्षों का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा इंटीग्रेशन dy फिर integration sign three x square plus two d x. इसका समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा y, और इसका समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब अपॉन थ्री और टू का टू एक्स प्लस सी, जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। तो आप लिख पाएँगे y equal to three और थ्री कैंसिल हो जाएगा, ये x cube plus two x plus c। तो ये दिए गए अवकल समीकरण का एक हल है जो कि हमने ज्ञात किया। इसमें अगला प्रश्न दिया गया है one plus x square d y by d x equal to x. अब इसे सरल करने के लिए हम x वाले पदों को एक तरफ और y वाले पदों को एक तरफ रखेंगे। तो देखिए ये dy, इसमें y नहीं है, यहाँ पर y नहीं है और यहाँ पर y नहीं है, तो बाकी सब x वाले पद इधर पक्षांतर हो जाएंगे। तो ये x dx denominator में है, इधर ये न्यूमरेटर में आ जाएगा और ये वन प्लस एक्स स्क्वायर का गुणा हुआ है, ये वन प्लस एक्स स्क्वायर का यहाँ पर भाग हो जाएगा। अब इस प्रकार के प्रश्न हम हल कर चुके हैं जिसमें एक बटे दो का गुणा करेंगे, दो का गुणा करेंगे और दो का भाग करेंगे। तो ये two x d x upon one plus x square. देखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा टू एक्स। तो जैसा कि आप जानते हैं कि integration f dash x upon f of x d x, इसको सॉल्व करने पर आपको मिलता है log of f of x. तो अब हम दोनों पक्षों का समाकलन करेंगे तो ये integration d y equal to one by two integration sign two x d x upon one plus x square. यहां से मिल जाएगा y, ये वन बाई टू, और यहां से आपको मिल जाएगा log of one plus x square plus c, जहां पर c समाकलन नियतांक है। तो ये दिए गए अवकल समीकरण का हल है। इसमें अगला प्रश्न है square root over one minus x का power six d y equal to x square d x, इसे हमें सरल करना है। तो ये तो x वाला पद है, इसे पक्षांतर कर देते हैं तो हमें मिल जाएगा d y equal to x square x square d x upon square root over one minus x का पावर सिक्स। अब दोनों पक्षों का समाकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा d integration d y equal to integration x square d x upon square root over one minus x का पावर सिक्स। अब इसे सरल करने के लिए हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और हम लिखेंगे कि माना x cube equal to t, तो यहां से मिल जाएगा three x square d x equal to d t या फिर x square d x equal to d t upon three. इन मानों को हम यहाँ पर पुट कर देते हैं तो ये integration d y X square d x, इसके स्थान पर आप लिखेंगे डी टी अपॉन थ्री, ये वन अपॉन थ्री को मैं बाहर लिख रहा हूँ, और फिर square root over one minus x का पावर सिक्स, तो इसको हम लिखेंगे टी स्क्वायर। इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो मिल जाएगा y और ये वन बाई थ्री, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो मिल जाएगा साइन इनवर्स टी और फिर प्लस सी, जहां पर सी समाकलन नियतांक है। अब मानों को रख देंगे टी के जगह में एक्स क्यूब, तो मिल जाएगा one by three sine inverse x cube plus c. तो ये दिए गए अवकल समीकरण का हल है। अगला प्रश्न दिया गया है d y by d x equal to minus sine cos x minus sine x upon cos x plus sine x. तो यदि आप अवकलन करें cos x plus sine x का, तो cos x का मिल जाएगा माइनस साइन एक्स और साइन एक्स का मिल जाएगा cos x। तो इस प्रकार आप देख पा रहे हैं कि हर में जो पद है इसका अवकलन करने पर आपको अंश में जो पद है वह प्राप्त हो रहा है। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं dy, यहां से हम आगे सॉल्व कर रहे हैं, dy equal to minus sine cos x minus sine x upon cos x plus sine x और ये dx। दोनों पक्षों का समाकलन कर देंगे तो ये cos x minus sine x upon cos x plus sine x dx। इस तरफ आपको मिल जाएगा y, इस तरफ मिल जाएगा minus log of cos x plus sine x plus c, जहां पर c समाकलन नियतांक है। चूंकि integration f dash x upon f of x d x ये आपको मिलता है log of f of x, तो इस सूत्र का उपयोग करके हमने इस प्रकार इसे लिखा है। अब इसे आप लिख सकते हैं y equal to log of one by cos x plus sine x, क्योंकि पावर ये माइनस वन है, ये इसके पावर में जाएगा तो ये माइनस वन, माइनस वन को आप वन अपॉन लिख सकते हैं, तो ये आपको मिल जाएगा वन अपॉन और ये सी है, तो दोनों का गुणा है, दोनों का योग है, तो ये इस प्रकार हम इसे लिख सकते हैं। एक काम करते हैं, आ, c को हम लॉग c से रिप्लेस कर देते हैं, क्योंकि c constant है तो लॉग c भी कांस्टेंट होगा। तो ये लॉग c ये अंश में आ जाएगा और ये हर में आ जाएगा। तो ये इस तरीके से हमने इसको सरल किया। ये y equal to this है। अब ये जो लॉग है ये इधर आकर के e का पावर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये आपको मिल जाएगा e का power y equal to c upon cos x plus sine x, या फिर Cos x plus sine x into e का पावर y बराबर c। तो ये दिया गया, इस दिए गए अवकल समीकरण का ये हल है। इसमें अगला अवकल समीकरण दिया गया है dy by d x equal to x into two log x plus one upon sine y plus y cos y. तो इसमें हम पहले वेरिएबल को सेपरेट करेंगे, y वाले फलन को एक तरफ और x वाले फलन को एक तरफ। तो ये जो फलन है हर में जो दिख रहा है वो लेफ्ट साइड में आ जाएगा और हम लिखेंगे sine y plus y cos y into d y equal to x into two log x plus one d x. अब दोनों पक्षों का हम समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा integration sine sine y d y plus integration sine y cos y d y equal to two log x into x. तो integration sine x into two log x d x plus x के साथ इसका मल्टीप्लाई होगा तो x d x. Sine y का समाकलन आपको मिल जाएगा साइन वाई डी वाई, इसे हम इसी तरीके से बने रहने देते हैं, sine y d y plus, देखिए ये y है और ये कॉस वाई है, दो अलग अलग फलन है। तो जैसा कि हमने सूत्र पढ़ा है खंडशः समाकलन के लिए I let inverse trigonometric function, फिर लॉगरिथमिक फंक्शन, फिर अलजेब्रिक फंक्शन, फिर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, फिर एक्सपोनेंशियल फंक्शन। तो इस प्रकार y को हम प्रथम फलन मानेंगे और cos y को द्वितीय फलन मानेंगे। तो इस प्रकार इस फलन का जो समाकलन होगा, पहला फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर पूरे फलन का समाकलन, इस प्रकार इक्वल टू। यहाँ पर फिर से यह स्थिति आई है, ये आपका अलजेब्रिक फंक्शन है और ये लॉगरिथमिक फंक्शन है। तो लॉगरिथमिक फंक्शन को हम फर्स्ट फंक्शन मानेंगे और अलजेब्रिक फंक्शन को हम सेकंड फंक्शन मानेंगे और आगे हम समाकलन करेंगे। तो इक्वल टू मिल जाएगा प्रथम फलन द्वितीय फलन का समाकलन ऋण प्रथम फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का समाकलन। तो ये integration sine y d y plus y integration sine cos y d y minus d y by d y ये कैंसिल हो जाएगा और कॉस वाई का समाकलन साइन वाई मिल जाएगा। तो ये हमें मिल रहा है इंटीग्रेशन साइन वाई।
D y equal to ये है two log x plus one integration x का है तो एक्स स्क्वायर अपॉन टू फिर माइनस इंटीग्रेशन साइन इसका अवकलन करेंगे तो ये टू तो कांस्टेंट है लॉग एक्स का आ जाएगा वन बाई एक्स और फिर एक्स का जो समाकलन करेंगे तो ये एक्स स्क्वायर अपॉन टू और फिर ये डी एक्स तो ये पद और ये पद दोनों कैंसिल हो जाएँगे और साइन वाई का हमें मिल जाएगा समाकलन करने पर। तो ये दोनों फलन कैंसिल हो गए हैं और ये फलन है y integration sine cos y cos y का हमें मिल जाएगा साइन वाई तो ये y sine y equal to ये जो फलन है, ये जो टू है, ये यहाँ पर आकर के स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये लॉग एक्स स्क्वायर मिल जाएगा और ये प्लस वन उसके बाद ये एक्स स्क्वायर बाई टू ये टू और टू कैंसिल इसका एक्स और इसका एक्स कैंसिल और फिर इसका समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू तो ये एक्स स्क्वायर बाई टू अब यदि सिर्फ़ राइट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे तो इसका मल्टीप्लाई इसके साथ होगा तो मिल जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू फिर लॉग ऑफ़ एक्स स्क्वायर फिर वन का मल्टीप्लाई इसके साथ होगा एक्स स्क्वायर बाई टू और फिर minus x square by two. ये टर्म और ये टर्म दोनों कैंसिल हो गए। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है y sine y equal to अब देखिए ये वन बाई टू है तो वन बाई टू को इसका घात में लगाएँगे तो स्क्वायर रूट हो जाएगा तो टू और वन बाई टू कैंसिल हो जाएगा, अल्टीमेटली बचेगा एक्स। तो ये मिल रहा है हमें एक्स स्क्वायर लॉग एक्स और लगाना चाहें तो हम यहाँ पर प्लस सी लगा सकते हैं, जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। तो ये दिए गए अवकल समीकरण का हल है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला दिया गया अवकल समीकरण है dy by d x minus x into sine square x equal to one upon x log x. ये दिया गया समीकरण है और इसे हमें सरल करना है। तो आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि दिया गया अवकल समीकरण है dy by d x minus x into sine square x equal to one by x log x. तो dy by D x को एक तरफ़ रखेंगे और उस फलन को पक्षांतर कर देंगे। तो ये one upon x log x plus x into sine square x. अब x को पक्षांतर कर देते हैं d, तो ये हमें मिल जाएगा d y equal to one upon one upon x log x plus x sine square x और ये डी एक्स। दोनों पक्षों का समाकलन लगा देते हैं।
तो मान लेते हैं कि वैसे इस फलन का समाकलन करेंगे तो हमें मिल जाएगा y। इस फलन का अगर समाकलन करें तो मान लेते हैं कि हमें I1 मिलेगा। इस फलन का समाकलन करने पर मान के चलते हैं कि ये I2 मिलेगा और c एक समाकलन नियतांक है। मान लेते हैं कि समीकरण एक है। और यहाँ पर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, यहाँ I1 one equal to integration d x upon x log x और I two equal to integration sine x sine square x d x. तो हम I one को पहले सरल करते हैं। I one equal to integration sine d x upon x log x. तो इसे सरल करने के लिए हमें प्रतिस्थापन का उपयोग करना पड़ेगा और वो है कि log x को हम t लेकर के चलते हैं। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो ये मिल जाएगा one by x d x equal to d t. तो इस प्रकार I one equal to है, प्रतिस्थापन करते हैं डी एक्स बाई एक्स को हम लिखेंगे डी टी, ये डी टी और ये टी। सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा log ऑफ़ टी और टी के स्थान पर पुनः यह मान रख देंगे तो मिल जाएगा log of log of x। तो मान लेते हैं कि समीकरण दो है। अब हम I2 के लिए सॉल्व करते हैं। I two equal to integration x into sine square x d x. तो इसे लिखा जा सकता है x into one minus cos two x upon two d x. और सेपरेट करना चाहें तो लिख सकते हैं integration x by two d x, फिर minus one by two integration cos two x d x, और x के साथ मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर आएगा x cos two x d x. तो पहले फलन का समाकलन करेंगे तो पहले तो ये वन बाई टू है और फिर x का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, फिर माइनस वन बाई टू। देखिए ये x एक फलन है और cos to x एक फलन है, तो खंडशः समाकलन का उपयोग करते हैं और x को प्रथम फलन मानेंगे और cos to x को दूसरा फलन मान करके आगे हम समाकलन करेंगे। तो ये वन बाई टू पहले फलन, पहला जो फलन है ये x, दूसरे फलन का समाकलन, फिर ऋण पहले फलन का अवकलन, दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का समाकलन। इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x square by four minus one by two x. Cos two x का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा साइन टू एक्स और फिर ये अपॉन टू, फिर माइनस, ये तो मिल जाएगा वन, कॉस टू एक्स का मिल जाएगा sine two x upon two d x. तो ये है x square upon four minus, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो मिल जाएगा x sine two x upon four minus और minus plus one by two into one by two one by four, और साइन टू एक्स का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा माइनस कॉस टू एक्स और माइनस के साथ मल्टीप्लाई होकर के मिल जाएगा minus cos two x upon two. तो इस तरीके से हमें मिल रहा है I two equal to x square upon four minus x sine two x upon four minus cos two x upon eight. मान लेते हैं कि समीकरण, मान लेते हैं कि समीकरण तीन है। समीकरण दो और तीन के मान को हम समीकरण एक में रखेंगे। तो समीकरण एक y equal to I one plus I two plus c. तो y equal to I one और I one का मान हमें मिला था log of log of x और आई टू का मान मिला था x square upon four minus x sine two x upon four minus cos two x upon eight और ये प्लस सी, जहां पर सी समाकलन नियतांक है। तो यही वह अभीष्ट हल है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला अवकल समीकरण दिया गया है d y by d x equal to one upon sine का power four x plus cos का पावर फोर एक्स। तो इसे इस, इसे हमें सरल करना है। तो इसे लिखा जा सकता है integration d y integration sine d x upon sine का power four x plus cos का पावर फोर एक्स और प्लस सी लिख सकते हैं, जहां पर सी जो है यह समाकलन नियतांक है। तो इसका समाकलन करने पर हमें मिल जाएगा y इक्वल टू, दोनों अंश और हर में हम सेक अंश और हर में हम cos का पावर फोर एक्स से भाग दे देते हैं, तो ये मिल जाएगा वन अपॉन कॉस का power four x d x upon sine का power four x upon cos का पावर फोर एक्स और प्लस कॉस का power four x upon cos का power four x plus c. आगे सॉल्व करेंगे तो यह मिल जाएगा सेक का power four x d x upon, इसको सरल करने पर आपको मिल जाएगा टेन का power four x plus one और फिर ये plus c. Sec square x का स्क्वायर लिख सकते हैं इस टर्म को। तो जैसा कि आप जानते हैं कि one plus tan square theta equal to sec square theta होता है। तो इस प्रकार हमें मिल जाएगा y equal to integration sine one plus One plus tan square theta का whole square d x upon tan का power four x plus one और प्लस सी। अब यहाँ पर इसे सरल करने के लिए हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और टेन एक्स को हम टी कंसीडर करके चलेंगे। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा sec square x, sec square x d x equal to d t. यहाँ पर हम थोड़ा सा परिवर्तन करते हैं, इस पूरे पद को one plus tan square theta में कन्वर्ट ना करके हम एक सेक स्क्वायर थीटा को यहाँ पर रख सकते हैं। तो ये sec square x d x, तो ये सेक स्क्वायर एक्स और इसको भी सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, दोनों को मल्टीप्लाई करने पर मिल जाएगा सेक का पावर फोर एक्स। तो अब ये जो प्रतिस्थापन है वो हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। तो sec square x d x को हम डी टी लिख सकते हैं, तो ये हमें मिल जाएगा y equal to integration sign one plus t square और ये आपको मिल जाएगा डी टी अपॉन ये मिल जाएगा टेन का पावर फोर प्लस वन और फिर ये प्लस सी। अब अंश और हर को टी स्क्वायर से हम भाग दे देते हैं, तो जब टी स्क्वायर से भाग देंगे तो, तो ये मिल जाएगा one upon t square plus one और फिर ये डी टी, इसको टी स्क्वायर से भाग देंगे तो मिल जाएगा t square plus one by t square plus c. हर में जो राशि दी गई है इसे पूर्ण वर्ग बनाने के लिए कुछ पद जोड़ते हैं और कुछ पद घटाते हैं। तो वन बाई टी स्क्वायर है, one by t square plus one d t upon, देखिए ये t square plus one by t square है तो इसमें हम माइनस टू कर देंगे और प्लस टू कर देंगे। तो जब माइनस टू करेंगे तो ये टी स्क्वायर माइनस, या इसे लिख सकते हैं t minus one by t का स्क्वायर प्लस टू। जब, जब हर के, जब अंश में धनात्मक मान होगा यहाँ पर, तो यहाँ पर हम ऋणात्मक वाला पद बनाने की कोशिश करेंगे, और जब अंश में ऋणात्मक वाला पद होगा बीच में तो हर में उसका उल्टा चिन्ह बनाने की कोशिश करेंगे। तो इस प्रकार यहाँ पर हमें मिल चुका है one by t square plus one d t upon t minus one by t का होल स्क्वायर प्लस टू। अब यहाँ पर हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और लिखेंगे माना t minus one by t equal to u. दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे टी के सापेक्ष में, तो ये टी का मिल जाएगा वन और वन बाई टी का मिल जाएगा one by t square d t equal to d u. तो अंश में जो राशि है उसको हम डी यू से रिप्लेस कर सकते हैं, तो मिल जाएगा y equal to integration sign d u upon, इस पद को हमने माना है यू, तो ये मिल जाएगा यू का स्क्वायर, और टू को हम रूट टू का स्क्वायर लिख सकते हैं। इस प्रकार आपने इसे देखा है कि integration sign d x upon x square plus a square equal to होता है one upon a tan inverse x upon a. इस सूत्र का उपयोग करके इसका समाकलन हम डायरेक्ट लिख सकते हैं वन अपॉन ए, तो one upon root two tan inverse x upon a, तो ये u upon root two.
अब u के स्थान पर हम t रख देते हैं तो मिल जाएगा one by root two tan inverse t minus one by t upon root two और ये प्लस सी, यहाँ पर भी हमें प्लस सी लिखना होगा। अब t का जो मूल मान है टेन एक्स वो रख देते हैं तो आपको मिल जाएगा y equal to one by root two tan inverse t square t into t करेंगे तो टी स्क्वायर माइनस वन मिल जाएगा। तो t square it means tan square x minus one upon ये रूट टू और ये टेन एक्स टी नीचे में आ जाएगा और प्लस सी। तो ये दिए गए समीकरण का हल है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला अवकल समीकरण दिया गया है d y by d x equal to x log x. इसे सरल करेंगे d y equal to x log x d x लिखकर। अब दोनों पक्षों का समाकलन करेंगे तो integration d y equal to integration sign x log x d x. ये दो फलन है x और log x, खंडशः समाकलन का उपयोग करेंगे। Log x को हम प्रथम फलन और x को हम द्वितीय फलन मान करके आगे सरल करेंगे। तो प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का समाकलन। इसको सॉल्व करोगे तो मिल जाएगा y और ये log x, इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x स्क्वायर बाई टू, तो ये x स्क्वायर बाई टू और फिर ये log x, फिर माइनस log x का मिल जाएगा वन बाई एक्स और x का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू और फिर ये dx और प्लस सी, जहां पर c समाकलन नियतांक है। तो मिल जाएगा y equal to x square upon two log x minus one by two तो बाहर आ जाएगा ये x और यहाँ पे घात है दो तो मिल जाएगा x बचेगा और उसका समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा x square upon two plus c. तो इस प्रकार इस दिए गए समीकरण का हल हमें मिल रहा है y equal to x square upon two log x minus x square upon four plus c. तो ये दिए गए समीकरण का हल है। तो आप लिख सकते हैं कि यही अभीष्ट हल है।